अगर आपका SBI में कोई भी mutual fund है और उसका जो आप Bank account number आप चेंज करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। किस तरीके से आप Bank account change करेंगे सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम विजय है और आप देख रहे हैं Vijay Solutions. तो सबसे पहले बता देते हैं कि अगर आपका mutual fund में इन्वेस्टमेंट 10 लाख से ज़्यादा है तब आप ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। अगर 10 लाख से नीचे हैं तो आप घर बैठे ही अपना Bank account number change कर सकते हैं। अगर 10 लाख से ऊपर है तो आपको फॉर्म भर करके ब्रांच में जा करके वहाँ पर डिपॉजिट करना होगा, तभी जा करके होगा। अब अगर अगर आपका 10 लाख से नीचे है तो कर सकते हैं, तो कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले आपके पास कैंसिल चेक होना चाहिए। जो भी Bank account आप ऐड करना चाहते हो उसका कैंसिल चेक आपके पास हो। इसके अलावा जो है आपको अगर पुराना Bank account भी रखना है तो पुराने Bank account का भी कैंसिल चेक रखना होगा। तो इस तरीके से जो है यह अगर आपके पास कैंसिल चेक है तो कैसे करेंगे वो मैं बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हमारा वेबसाइट है vijay solution dot com, इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ मिलता है। तो इसका जो लिंक होगा यह वाला मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक्चुअल में बताया है कि SBI में कैसे पैसा जमा कर सकते हैं, लेकिन बाकी लिंक भी आपको यहीं से मिल जाएगा। अब आपको मान लीजिए Bank account change करना है तो इस पे जा सकते हैं, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सबका जो है मैंने दिया है कि अगर कोई चीज़ अपडेट करना है तो कहाँ से आप जा सकते हैं। सो अभी मुझे Bank account change करना है, इसलिए मैं ये वाला ऑप्शन चुन ले रहा हूँ और इसके सामने जो लिंक दिया हुआ है इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो डायरेक्ट लिंक जो है आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाएगा, तो आपको इधर उधर घूमने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ये आपको सुविधा मिलता है हमारे वेबसाइट पे। सो मैंने जैसे ही क्लिक किया है तो इस वेबसाइट पर आ गया है। अब यहाँ पे फोलियो नंबर कहा जा रहा, फोलियो नंबर जो है आपका mutual fund का होता है, वो आपके अगर आप मोबाइल ऐप में यूज कर रहे होंगे SBI का तो वहाँ आप देख सकते हैं, या आप लॉगिन करके भी देख सकते हैं। जैसे मेरे पास जो है ऑलरेडी जो स्टेटमेंट है वो मेरे पास है, तो उस स्टेटमेंट में से मैं देख करके दे देता हूँ। तो यह हमारे पास स्टेटमेंट है और इसमें फोलियो नंबर नीचे लिखा हुआ होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फोलियो नंबर के सामने कुछ नंबर दिया हुआ है, यही नंबर फोलियो नंबर होता है। यह वाला मैं आकर के सिंपल सा यहाँ पे दे देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे फोलियो नंबर दे दिया, ये कैप्चा कोड देख रहे हैं, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे देना है। और इसके बाद जो है यहाँ पे सबमिट का ये बटन देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो जो रजिस्टर मोबाइल नंबर होता है और ईमेल आईडी, ये मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे दिखेगा लास्ट का डिजिट, और ईमेल आईडी यहाँ पे दिखेगा। तो जो आप ईमेल या मोबाइल देते हैं उस पर एक ओटीपी जाता है, वहाँ से एक ओटीपी देख करके आपको दे देना है। कहीं से भी देख सकते हैं, दोनों पे सेम ओटीपी जाता है। और उसके बाद जो यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं इस तरीके से जो है यह लोड होगा, तो थोड़ा सा वेट कर लेना है। अब यहाँ पे वही चीज़ बताया जा रहा है जो मैंने आपको बताया है कि अगर आपका 10 लाख से ज़्यादा है तो आपको फॉर्म भर करके यहाँ से डाउनलोड कर करके और जा करके करना होगा। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको फॉर्म मिल जाता है। अभी कुछ एरर है जिसके कारण डाउनलोड ये फॉर्म नहीं मिला है, नहीं तो नॉर्मली मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, चूंकि हमें आपको 10 लाख से हमारा ज़्यादा है नहीं, तो मैं यहाँ पे सिंपल सा प्रोसीड पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं प्रोसीड पे क्लिक करूँगा, ऊपर में हमारा मोबाइल नंबर दिखेगा, यहाँ पे ईमेल आईडी दिखेगा और यहाँ पे अभी जो Bank account है वो आपको दिखेगा। सो हमें नया ऐड करना है, इसलिए मैं सिंपल सा क्या कर रहा हूँ, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे आईएफएससी कोड मांगा जा रहा है, तो आईएफएससी कोड जो है आपको जो चेकबुक होगा उसमें लिखा हुआ होता है, तो वहाँ से देख करके आपको दे देना है। चलिए मैं दे देता हूँ। तो यह हमारा चेकबुक है जिसमें जो है आईएफएससी कोड यहाँ पे दिया हुआ है, यह वाला आईएफएससी कोड मैं यहाँ पे दे देता हूँ। तो ऑटोमेटिक जो है ब्रांच जो है यह ले लेगा।
अब आपको टाइप बताना है कि आपका अकाउंट है तो सेविंग है तो सेविंग आप चुन लो, अगर करंट है तो करंट चुन लो। अब आपको यहाँ पे Bank account number कहा जा रहा है, जो भी आपका Bank account number है वो दे देना है। तो यह भी चेक पे लिखा हुआ होता है, यहाँ पे देखेंगे तो यह Bank account number लिखा हुआ है, सेम Bank account number मैं यहाँ पे दे देता हूँ। तो मैंने अपना Bank account number दे दिया है, सेम Bank account number इसमें भी देना होता है। तो मैंने दोनों में सेम Bank account number दे दिया है, तो यह मिलान कर लेना है क्योंकि किसी भी तरीके की कोई गलती ना हो। और यह करने के बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे देखेंगे दो अपलोड का ऑप्शन दिया गया है। तो सबसे पहले वाले में आपको जो है जो डिफ़ॉल्ट बैंक है, जो हमारा पहले से Bank account था, उसका चेक अपलोड करना पड़ेगा। उसके लिए मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ और हमारा ओल्ड वाला जो है चेक वो मैं यहाँ पे अपलोड कर दे रहा हूँ। यह हमारा ओल्ड चेक जो है यहाँ पे आ गया है। अब नया वाला अपलोड करना है, उसके लिए इस पर क्लिक करना है। अब नया वाला हमारा जो है यह है, तो मैं यह चुन लेता हूँ और उसके बाद ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। ध्यान रखना है ये जो आप पीडीएफ बनाएंगे या जो है जेपेग में अपलोड करेंगे तो यह 100 केबी से ऊपर होना चाहिए। तो हमारा जो है उससे ऊपर था, ईजिली ले लिया है। अगर कम होगा तो आपको इशू आएगा। सो मैंने यहाँ पे ये कर दिया है और मैक्सिमम साइज जो है वो तीन एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सो अब यहाँ पे मैंने दोनों कर दिया है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, सबमिट देख रहे हैं, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं सबमिट करूँगा एक ओटीपी फिर से हमारे मोबाइल पे आएगा इसको वेरिफिकेशन के लिए। तो वो मैं यहाँ पे आ गया हमारे मोबाइल पे, तो मैं दे देता हूँ और उसके बाद जो है वेरीफाई ओटीपी देख रहे हैं, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं वेरीफाई पे क्लिक करूँगा देखिए इस तरीके से एरर आ जाता है। यह एरर आने से आपको घबराना नहीं है, यह SBI बैंक है। तो SBI बैंक जिस तरीके से सही से नहीं काम करता उस तरीके से mutual fund भी ऐसे काम नहीं करता है। लेकिन यह एरर आने के बावजूद भी आपका लिंक हो जाता है। तो दोबारा चेक करना है तो क्या करना है, फिर से जो वापस जो प्रोसेस किया था मैं वो, वो प्रोसेस करता हूँ। उसके लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अब इसको मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ और यहाँ पर रिफ्रेश कर रहा हूँ। जब मैं रिफ्रेश करूँगा फिर से हमसे फोलियो नंबर मांगेगा, वो मैं यहाँ पे दे देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे फोलियो नंबर दे दिया। ये कैप्चा कोड जो देख रहे हैं यह वाला आपको यहाँ पे दे देना है, वही मैं अभी दे दे रहा हूँ। और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर रहा हूँ। जब मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा फिर से ओटीपी आएगा। सेम प्रोसेस मैं फॉलो कर रहा हूँ ताकि आप लोग को दिखा दूँ कि यह ऐड हो गया होगा। और यह करने के बाद वेरीफाई पे क्लिक कर रहा हूँ। जब मैं वेरीफाई पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे फिर से वही ऑप्शन आएगा, इसको मैं प्रोसीड पे क्लिक कर दूंगा। और आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारा HDFC बैंक जो अभी मैंने ऐड किया आप लोग के सामने वो ऐड हुआ पड़ा है। तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। तो आप लोगों ने देखा कि वो एरर आने के बावजूद भी ऐड हो जाता है। वेबसाइट है या वो भी सरकारी बैंक है, वो भी SBI का है। तो आपको इसके साथ ऐसे डील करना पड़ेगा, आप करेंगे और आपका ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने बताया। अगर कुछ और क्वेरी है या कुछ और आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जरूर बताऊंगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।